अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मोहसिन अली और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Mohsin Chaudhry. उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और बिल्कुल ठीक होंगे। तो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है computer tips and tricks. आज मैं आपके लिए कुछ ऐसी शानदार टिप्स लेकर आया हूँ जिससे आपके काम करने की स्पीड बहुत फास्ट हो जाएगी और आप अपना काम आसानी से कर सकोगे। तो फटाफट से वीडियो को लाइक करो और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं ऐसी बहुत सी अमेजिंग टिप्स और tricks लेकर आने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, तो जो पहली हमारे पास ट्रिक है वो ये है कि फॉर एग्जांपल आपके सामने ये बहुत सारी फाइल्स नज़र आ रही हैं। आप चाहते हैं कि आप इस इन फाइलों को में कुछ देखना चाहते हैं और आपका इरादा है कि हम इन फाइलों को ओपन ना करें, ओपन किए बगैर ही हम इनको देख लें। इस फाइल के अंदर मैंने क्या राइट किया हुआ है, इस फाइल के अंदर क्या, आप देख सकते हैं कि बहुत सारी फाइल्स हैं, ये सेम नाम से सेव हैं, लेकिन मैंने इनके वेरिएंट्स बना रखे हैं। तो मैं चाहता हूँ कि मुझे पता चले कि मैं फ़ाइल को जो है वो ओपन किए बगैर ही देख लूँ। तो इसके लिए एक सिंपल सी ट्रिक है आपके पास। आपने अपने कीबोर्ड से just alt plus P press करना है। जैसे ही आप अपने सिस्टम में कीबोर्ड से आल्ट प्लस पी प्रेस करेंगे तो आपके सामने ये एक विंडो पेयर हो जाएगी। ये देखिए लिखा नज़र आ रहा है select a file to preview. अब इसको थोड़ा सा हम बड़ा कर लेते हैं ताकि हमारे जो फाइल हम प्रीव्यू करें उसको हम नज़र आ सके। अब फॉर एग्जांपल मैं देखना चाहता हूँ कि मेरे पास जो टू पॉइंट वन फाइल है उसमें क्या लिखा हुआ है। मैं इसको ओपन नहीं करना चाहता, मैं जस्ट इसको सिलेक्ट करूँगा तो ये देखिए आपके सामने ये नज़र आ गई, ये फाइल ओपन हो गई है। देखिए अब कोई और देख लेते हैं, टू पॉइंट फाइव पे कर लेते हैं। देखिए अब ये ओपन हो जाएगी आपके सामने। तो ऐसे ही फॉर एग्जांपल नीचे भी कुछ फाइल्स हैं, देखें ये पी डी एफ फाइल है, यहाँ पे ये देख ये देखें जी, ये आपके सामने बाकायदा ये ओपन हो चुकी है ये फाइल। तो ये बहुत ही आसान और सिंपल टिप है आपके पास है कि अगर आपके पास बहुत सी फाइल्स हैं और आप देखना चाहते हैं, आप फाइल को ओपन किए बगैर ही देख प्रीव्यू करना चाहते हैं, तो आपने जस्ट विंडो प्लस पी पे प्रेस करना है तो आपके सामने एक न्यू विंडो फिर हो जाएगी। जस्ट आपने फाइल को सेलेक्ट करना है तो आपके सामने ये इस तरह से कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगी। अच्छा जी, अगर आप इसको चाहते हैं ख़त्म करना तो अगेन आपने अपने कीबोर्ड से आल्ट प्लस पी प्रेस करेंगे तो ये यहाँ से ख़त्म हो जाएगी। I hope आपको ये ट्रिक अच्छी लगी होगी। अच्छा, तो नेक्स्ट जो ट्रिक है हमारे पास वो है, फॉर एग्जांपल हम अपने हम अब किसी भी फाइल पे काम करें, अपने वर्ड फाइल पे काम करें और हम चाहते हैं हम साथ में कोई इमोजी भी ऐड करना चाहते हैं। आपने सोशल मीडिया भी यूज़ किया होगा तो सोशल मीडिया पे आप देखते हैं कि सोशल मीडिया पे हम जब चैटिंग कर रहे होते हैं तो उसमें हम हमारे पास इमोजी का ऑप्शन है, लेकिन हमारे पास यहाँ वर्ड पे कोई भी इमोजी का ऑप्शन नहीं है। अगर आप चाहते हैं कि आप इस यहाँ पे इमोजी ऐड कर सकें, आपने करना ये है कि आप सिंपल अपने कीबोर्ड से विंडो का बटन साथ में फुल स्टॉप का बटन प्रेस करेंगे तो साथ ही आपके सामने ये देखें आपके सामने ये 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 अपीयर हो जाएगी। उसके साथ ही आपने वो देखिए, आप दिल यहाँ पर जितने भी इमोजीज, आप कोई भी इमोजी यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल थंब इंप्रेशन, ये ये मैंने यूज़ कर लिया, मैंने ये यूज़ कर लिया। अब आप इनको इनका साइज़ भी बड़ा कर सकते हैं यहाँ से, ये देखें जी। अच्छा, जो नंबर थ्री ट्रिक है वो आपके पास ये है कि फॉर एग्जांपल आप चाहते हैं कि आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं अपनी अपनी किसी विंडो का, जिस विंडो पे भी आप काम कर रहे हैं आप उसका स्क्रीनशॉट ले जाते हैं। आपने करना ये है, आपने अपने कंप्यूटर में, लैपटॉप में सर्च बार में जाकर टाइप कर लेना है टेप रिकॉर्डर। जैसे ही आप ये लिखेंगे आपके सामने ये देखिए, इसको ओपन कर लीजिए, ये आपके सामने अपीयर हो जाएगा। अब आपने जो जिस विंडो पे भी आप काम कर रहे होंगे, जस्ट आपने इसको स्टार्ट करना है, वो ऑटोमेटिकली उसका एक स्क्रीनशॉट कैप्चर कर लेगा। अब इसको यूज़ कैसे करना है, यहाँ से देखें ये लिखा हुआ है स्टार्ट रिकॉर्डर, आप इस पर जस्ट क्लिक कीजिए तो ये स्टार्ट हो गया। अब जैसे ये स्टार्ट हो गया, जिस भी विंडो पर ये होगा उसका एक स्क्रीनशॉट कैप्चर कर लेगा। फॉर एग्जांपल इस वक्त मैं इस स्क्रीन पर हूँ तो इसने इसका ये स्क्रीनशॉट कैप्चर कर लिया। अब चलते हैं, मैं ये दूसरी स्क्रीन पर हूँ तो अब इसने इसका भी कैप्चर कर लिया होगा। अब मैं फॉर एग्जांपल इस स्क्रीन पे हूँ अपना कैनवा पे, इसने इसका भी कर लिया कैप्चर, और वर्ड फाइल पे हूँ तो इसने इसका भी कैप्चर कर लिया होगा। अब देखना कैसे है, अब देखें फॉर एग्जांपल आप इसको यहाँ से स्टॉप कर दो, ये नज़र आ रहा होगा स्टॉप, इस स्टॉप रिकॉर्ड पे क्लिक कीजिए तो ये स्टॉप हो जाएगा। अब ये देखें यहाँ पे ये आपको बता रहा है, देखिए जितने भी स्क्रीनशॉट अभी तक इसने कैप्चर किए वो सारे के सारे यहाँ पे आ जाएंगे। सबसे पहले देखें उसने, मैं इस विंडो पे था तो ये स्क्रीनशॉट आ गया, उसके बाद मैं यहाँ ये स्क्रीनशॉट आपके सामने है, उसके बाद ये देखें ये ये देखिए जितने भी जितने भी इसने की, मैं जितने जितने मैंने जो जो सी विंडो यूज़ किया है वो उसके उसके सारे के सारे स्क्रीनशॉट को कैप्चर कर लिया। अब आपने करना कि इसको सेव कैसे कीजिए, देखिए आपके नज़र आ रहा होगा सेव, सेव पे क्लिक करके इसको सेव कर लें और ये सारे के सारे आपके, क्योंकि चूंकि ये स्क्रीनशॉट ज़्यादा हैं तो ये आपके पास एक जिप फाइल में स्टोर हो जाएंगे। अच्छा जी, नेक्स्ट जो आपके पास ट्रिक है वो ये है कि फॉर एग्जांपल आप किसी एक विंडो पे काम कर रहे हैं, आप अपनी वर्ड फाइल पे काम कर रहे हो, आप चाहते हैं कि आपके एक विंडो में आप दो एप्लीकेशन को एक वक्त में इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो फॉर एग्जांपल आपने कुछ काम वर्ड पे कर रहे हैं, कुछ आपने साथ में एक्सेल फाइल पे भी साथ ही काम करना है। आप क्या करेंगे, आप सिंपल अपने लैपटॉप से विंडो प्लस एरो का बटन की प्रेस करेंगे तो आपके सामने ये देखिए मल्टीपल फाइल, जो भी फाइल्स मैंने नीचे ओपन की हुई वो सारी की सारी फाइल्स ओपन हो गई हैं। फॉर एग्जांपल मैं एक वक्त पे दो एप्लीकेशंस पे काम कर जाता हूँ, मैं वर्ड पे और एक्सेल पे काम कर जाता हूँ, तो मैं यहाँ से एक्सेल फाइल को सिलेक्ट कर लूँगा। अब आपके सामने ये देखिए ये दो फाइल्स आपके सामने आ, आ चुकी हैं। अब देखिए, अब दोनों फाइल्स पर एक वक्त में दोनों फाइल्स पर काम कर सकते हैं। अच्छा जी, तो हमारे पास जो आज की फाइनल ट्रिक है वो ये है कि अगर हम ये चाहते हैं कि हमारे सिस्टम कौन सा है, हमें अपनी सिस्टम की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जाननी है, तो हम सिंपल उसकी ट्रिक ये है कि आप सबसे पहले विंडो प्लस are press करें और रन की यहाँ पे आ जाएगी आपके पास विंडो। यहाँ पे आपने टाइप करना है D X D I A G. जैसे ही आप ये टाइप करेंगे, आप एंटर प्रेस कीजिए, तो आपके सामने एक न्यू विंडो भी हो जाएगी। ये देखें, इसमें आपके सिस्टम की कंप्लीट इंफॉर्मेशन उसने प्रोवाइड कर दी। सिस्टम का इस वक्त उसका नाम, ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है, लैंग्वेज, मॉडल कौन सा, प्रोसेसर, उसमें RAM, memory, each and everything आपके सामने सारे की सारी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले कर दी है। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।